अगर आपने भी जंदन खाता खुलवा रखा है तो यह जानकारी आपके लिए बहुती महत्पूर्ण होने जा रही है अपको दादें की जंदन खाता योजना के अंतरगत जिन भी लाबार्थियों ने खाता खुलवा रखा है उन सभी को तेरा बड़े फाइदे मिलने जा रहे हैं अब यह तेरा बड़े फाइदे कौन-कौन से हैं उसके बारे में हम आपको डिटेल वाई जानकार दे जा रहे हैं एक-एक फाइदे के बारे में आपको बताए जाएगा जन्धन योजना के अंतरगात आप दो हजार रुपे से लेकर ठाइलाख रुपे तक का लाब प्राप्त इसमें आप कर सकते हैं अब वह कौन-कौन से फाइदे हैं इस बारे में हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं एक-एक फाइदे के बारे में आपको जानकारी दे जाएगी अगर आपने भी परधान मंत्री जंधन योजना के अंतरगात खाता खुलवा रखा है तो आप हमारे साथ आंत तक बने सब नहीं तक वीडियो को देखते रहेगा वीडियो सुरू करने से पहले आपसे हमारा जिदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइको नहीं किया है तो के मैल है इसमें लाव प्राप नार। कर सकते हैं वहांये तो आपको दादे कि प्रधान मंत्री जंधन योजना के अंतरगत कई बड़े फाइदे दिये जाते हैं। इस वीडियो में हम आपको 13 फाइदे बताएंगे जिसमें लावार्थी आसानी से यह फाइदे ले पाएंगे। जैसे कि हमने आपको सुरुवात में ही बता है कि 2,000 रुपे से लेकर 2,500,000 रुपे तक का लाव लिया जा सकता है। लेकिन ध्यान रहे कि इसमें भारत का वह वैक्ति हों चाहिए और इसमें जंधन योजना के अंतरगत वे खाता खुलवाया हुआ हो। चाहिए वैक कोई साथ भी बैंक क्यों ना हो आपने किसी भी बैंक में खाता खुलवा रखका है वै दोस्तों जंधन योजना के अंतरगत होना चाहिए। ति दोस्तों यहां पर बताया गया है कि सरकार की तरफ से कई बड़े नियम भी जंधन खाता में निर्धारित के गए हैं जिसके अंतरगत लाबार्थियों को लाब दिया आता है उन सभी नियमों का पालन करना होता है उन सभी सुजिधाओ का लाब आप भी ले सकते हैं फिरी में खुल जाता है अगर आप दोस्तों किसी अधर बैंक में खाता खुलवाने जाते हैं तो आपको वहां पर पैसे दिने होते हैं यानिके वहां पर एक हजार रुपे में या फिर पांसे जार रुपे में या फिर दस जार रुपे में खाता खुल जाता है लेकिन दो सब्सक्राइब ले सकते हैं वहीं अगर आपका जंदन खाता च्छे महीने पुराना हो चुका है तो आप ओवर्ड्राप्ट की स्विधा भी ले सकते हैं ओवर्ड्राप्ट की जो सीमा निर्धारित की गई है जंदन खाते में वह 10,000 रुपे हैं हलाकि इसमें आप 2000 रुपे भी मुफ्त में ले सकते हैं अगर आपने जंदन खाता खुलवा रखा है 2000 रुपे लेने के लिए इसमें कोई भी लिमिट निर्धारित नहीं की गई है चाहे आपने कभी भी खाता खुलवाया है आप 2000 रुपे अपने खाते से निकाल सकते हैं चा यहां पर दिये गए हैं दोस्तों देखिए बिना किसी सर्थ के जैसे कि आपको बताए कि 2000 रुपे तक का आप और ड्राप्ट की जो स्वीदा हैं वह ले सकते हैं जिसमें आपको ज्यादा नियमों का पालन नहीं करना पड़ता है ज्यादा सर्थ इसमें निरधारित नहीं की वहीं जन्धन योजना के बेनिफिट नमबर 4 जन्धन खाता खोलने वाले को रुपे डेविट कार भी दिया जाता है जिसमें वह खाते से पैसे निकाल सकते हैं और सोपिंग भी कर सकते हैं खृत दारी भी कर सकते हैं काफी वैक्तियासे हैं जो जानना चाहते हैं कि जन्धन योजना से क्या फाइदे मिल सकते हैं क्या benefit वह प्राप्त कर सकते हैं तो दोस्तों जो हम आपको बता रहे हैं तेरा बड़े फाइदे हैं जिसमें आपासानी सिला प्राप्त कर सकते हैं वहीं 28 अगस्त 2018 के बाद खोले गए खातों के लिए रुपे डेविट काड़ पर मुप्त अकासमिक भीमा कवर भी दिया जाता है वहीं फाइदा नंबर 6 दो लांक रुपे तक का एक्सिडेंटल इंसोरेंस कवर मिलता है वहीं खाता नंबर आपके पासन चाहिए और आपके खाते में दोस्तों आपकी सही डिटेल होनी चाहिए फाइदा नंबर 7 तीस हजार रुपे का लाइफ कवर जो लावार्ती की मिलत्यू पर योग्यता सरते पूरी होने पर मिलता है वहीं फाइदा नंबर 8 देश भर में आप पैसे के पैसे को कहीं पर भी ट्रांसपर कर सकते है और कहीं पर भी ट्रांसपर करने की यह स्विधा दी गई है वहीं फाइदा नंबर 9 सरकारी योजना के फाइदे आप इसमें ले सकते हैं आप किसी भी योजना का लाब जना चाहते हैं तो आप जंधन योजना के अंदर गत सीधा फाइदा अपने जंधन खाते में ले सकते हैं जो भी रासी है जो भी पैसे हैं वे आप अपने इस खाते में ही प्राप्त कर सकते हैं फाइदा नमबर 10 खाते में जमा राशी पर ब्याज भी मिलता है अगर आपके जंदन खाते में आपने पैसे जमा की हुए हैं तो उसका ब्याज भी आपको मिलेगा वही फाइदा नमबर 11 खाते के साथ फिरी बेंकिंग फिरी मोबाइल बैंकिंग के सुविधा भी दी जाती है अगर आपके पाजन्दन खाता है तो आप मुफ्त में ही यह सुविधा प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों आपको यह लाव लेने के लिए अपने बैंक में जाना होगा जी हाँ अगर आप इसमें से कोई भी सुविधा का लाव लेना चाते हैं या फिर आप किसी भी योजना का लाव लेना चाते हैं कि आपको जो भी योजना के अंदरगात लाब मिलता है जैसे कि आप परधान मंत्री आवास योजना का लाब लेना चाहते हैं तो आप परधान मंत्री जंधन योजना में वह ले सकते हैं आप किसी दूसरी योजना का लाब लेना चाहते हैं तो उसकी रासी भी आप जंधन ख तक पहुंच पाता है वहीं फाइदा नंबर 12 जंधन खाते के जरी बीमा पैंसन प्रोडेक्ट खरीदना आसान है यानि कि अगर आप पैंसन लेना चाहते हैं तो आप जंधन युजना के नंद्रगत पैंसन भी ले सकते हैं बीमा भी करा सकते हैं दोस्ति में आप कई बड़े फाइदे पराप्त कर सकते हैं जो कि हमने आपको बताए हैं वहीं फाइदा नंबर 13 जंधन खाता है तो दोस्तों आप इसमें प्रदान मंत्री किसान और सरम योगी मानधन जैसी योजनाव में पैंसन के लिए खाता खुलवा सकते हैं और आप हर महिने पैंसन ले सकते हैं तो यह थे आपके लिए तेरा बड़े फाइदे जो कि दोस्तो जंधन योजदा के अंतरकाद दे जाते हैं अगर आपकी पास जंधन खाता है तो आप यह फाइदे ले सकते हैं गर आपने जंदन खाता आप तक नहीं खुलवाया है तो आप जंदन खाता खुलवा लीजिए और दोस्तो अगर आपने पहले ही किसी बैंक में खाता खुलवा रखा है और आप चाते हैं कि आपका जंदन खाता में वह कनवर्ट हो जाए तो दोस्तो वह भी हो जाएगा आप आपको बस अपने बैंक में जाना होगा और वहाँ पर एक अपलिकेशन लिखनी होगी जिसमें आपका पहला खुला हुआ खाता सीधा जंदन खाते में करते जाएगा आपसे अमारा निविदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक किया तो किरिपया वीडियो को लाइक कर देजेगा आप जाते हैं आपसे इजायत और मिलते हैं आपको नए स्टुडियो में दोस्तो उससे पहले दोस्तो आपको बदा चाहेंगे कि सभी देशवासियों के या पिर आपको ब्रोता बैंक है यूनिऄंं बैंक है एक सी बेंक में आपना घ्ЕТक कर दे याता है तो हम जाते हैं आपसे एक रिज़ यह जात और मिलते हैं आपको ने स्टूडियो में दस्तो तब तक के लिए जय हिंद जय भारत